Hello friends, welcome to my channel in our gardening experience में। फ्रेंड्स, आज के वीडियो में मैं बस अपने रोज़ फ्लावर्स जो है तो वो दिखाने वाली हूँ। छोटा सा वीडियो है। देखिए, कलियाँ बहुत आ गई है कश्मीरी गुलाब को। और ये देखो, ये शेडेड गुलाब है और बहुत सारी कलियाँ आई है इस पे भी। ये देखिए मेरे फ्लावर्स जो भी है छोटे से गार्डन में मेरे। ये दूसरा फ्लावर है जो कि पिंक शेडेड है। बहुत सुंदर लग रहा है फ्रेंड्स ये फ्लावर जो भी है। अभी हमारे यहाँ बारिश हुई है बहुत दिनों के बाद। ये देखिए हिबिस्कस जो ड्वार्फ वैरायटी का है, इसकी हाइट नहीं बढ़ती प्लांट की और इस पे बहुत सारे फ्लावर्स आते हैं। और फ्रेंड्स ये है येलो गुलाब। येलो रोज़ की भी बहुत हाइट बढ़ी है अभी इस साल। तो देखिए कितने सारे फ्लावर्स आए हैं, बहुत सुंदर लग रहे हैं फ्रेंड्स। ये अलग अलग कलर के जो फ्लावर्स है, रंग बिरंगे फ्लावर्स ऑफ रोज़ प्लांट। और ये देखिए ऑरेंज कलर है, तो इसमें भी डार्क, इसमें भी बहुत सारे शेड आते हैं। इसमें डार्क वाला भी था मेरे पास, बहुत फ्लावर्स आते थे उसे, लेकिन वो सूख गया समर में। और ये है देसी गुलाब जिसकी कटिंग आती है और बहुत ही जल्दी ये बड़ा होता है और बहुत बंचेस में फ्लावर्स आते हैं इसे। इसके बहुत सारे कटिंग भी लगाई है मैंने। और फ्रेंड्स इसका जो है टाइगर गुलाब है, तो इसे अभी कोई फ्लावर नहीं है। ये है बटन रोज़, तो बटन रोज़ को भी बंचेस में फ्लावर्स आते हैं। ये देखिए बहुत खूबसूरत लगते हैं फ्रेंड्स। इसकी भी कटिंग आती है, मैंने दो चार कटिंग इसकी भी लगाई है, तो वो भी प्रोपोगेट हो गई है। इन दिनों बारिश भी अच्छी थी तो बहुत सारे कटिंग ग्रो कर गए हैं। और ये जो आप देख रहे हैं तो ये पिंक वाला है देसी गुलाब, इसे अभी तक फूल नहीं आई।
और फ्रेंड्स, ये बारिश की वजह से थोड़ा सा अंधेरा है। और ये जो है वीडियो नेक्स्ट डे का है फ्रेंड्स और ब्राइट लाइट है ज़्यादा और बहुत खूबसूरत लग रहे हैं। फूल ज़्यादा खिले हुए हैं और जितने ज़्यादा आपके पास रोज़ के कलर है और एक साथ ही खिल जाए तो बहुत सुंदर लगता है फ्रेंड्स। अभी विंटर सीज़न चालू होने वाला है, इसलिए उसके लिए जो भी है आपके फ्लावरिंग प्लांट तो आप उनके लिए जो है लिक्विड फर्टिलाइज़र तैयार करके अभी तक रख सकते हैं। लेकिन अभी भी बारिश चालू है, लगभग दो तीन दिनों से बारिश अभी भी चालू है। तो पूरी बारिश अगर थम जाए तभी आप इसका इस्तेमाल कीजिए लिक्विड फर्टिलाइज़र का, क्योंकि बारिश में बह जाता है। अभी तक मैंने इनको जो है मेरे जो भी प्लांट है, फ्लावरिंग प्लांट हो या जो भी हो ऑर्नामेंटल प्लांट, तो मैंने उसे उनको सबको तो सूखी हुई खाद ही दी है। तो और कटिंग भी कर डाली है बहुत सारी गुलाब की। और कटिंग के बाद क्या होता है, प्रूनिंग के बाद बहुत सारे ब्रांचेस आ जाते हैं और उसके साथ बहुत सारे फ्लावर्स भी आ जाते हैं। तो फ्रेंड्स, बस यही था छोटा सा वीडियो जो खिले हुए फ्लावर्स थे। तो फ्रेंड्स, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में किसी नई टॉपिक के साथ। और thank you for watching friends. अपने और अपने परिवार का ख्याल रखिए और हैप्पी गार्डनिंग फ्रेंड्स।